Dear student, we have to discuss about developing an outdoor provision under the sustainable development. हमने जो इसके ऊपर Outdoor Provision के ऊपर गुफ्तगू की है, या हम जो गुफ्तगू उसके ऊपर कर रहे हैं, आपने देखा कि बुनियादी तौर पर हम उन दोनों को लिंक कर रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि बच्चे का ऐसा इंटरेस्ट डेवलप हो कि वो स्कूल से जाने के बाद भी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में इन्वॉल्व रहे, और उसके लिए इन्वॉल्वमेंट के लिए हम क्या कर रहे हैं कि हम उस तमाम चीज़ों को यूज़ करना चाह रहे हैं जो स्कूल से बाहर है। अब देखें, स्कूल से बाहर वो जिन चीज़ों के साथ इंटरेक्ट करता है, अगर हम उनको रिलेट कर दें उसकी को करिकुलर एक्टिविटीज़ के साथ, तो क्वालिटी एजुकेशन हो जाती है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की इफ़ेक्टिवनेस हो सकती है। उसके एक एग्जांपल है, जैसे हमारे मूविंग पार्ट्स हैं, टायर्स हैं, व्हील्स हैं, पुलीज हैं, रोप हैं, सैंड हैं, वाटर हैं, बकेट्स हैं, स्टोन्स, रॉक्स, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आउटडोर के अंदर अवेलेबल हैं और हमारा बच्चा जो है इन तमाम चीज़ों से इंटरेक्ट करता रहता है। अगर इन तमाम चीज़ों को अगर हम लिंक कर दें, व्हील को आप लिंक कर दें अपनी टीचिंग के साथ, तो इसका मतलब है कि हमारी जो इनडोर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसको हमने आउटडोर मटेरियल के साथ लिंक कर दी है। अब वो बाहर जा रहा है, वो वहाँ पर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस नहीं हो रहा, लेकिन लाशऊरी तौर पर वो उन चीज़ों से लर्न कर रहा है। हमने उसको एक चीज़ बता दी, हमने एक चीज़ उसको समझा दी, वो उसके जहन में है। बाहर गया, अब बच्चे ने वो देखा, बच्चे ने व्हील को देखा, बच्चे ने उसके बाद पहिए को देखा, पुली को देखा, उसके जहन में वो सवाल अभी मौजूद है जो हमने उससे पूछा था, या वो सवाल जो हमने उसको सजेस्ट किया था, वह जो वो सवाल जो हमने उसको बताए थे। इस पैटर्न से क्या होगा? इस पैटर्न से हमारे पास टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इफेक्टिव होगा, नंबर एक। नंबर दो, इससे क्या होगा? वो एक नेचुरल एनवायरनमेंट में एक्सप्लोर करेगा। एक्सप्लोर करने के बाद एक लर्निंग, जो आउटडोर लर्निंग प्रोसेस है, जो आउटडोर लर्निंग एनवायरनमेंट है, वहाँ से वो जो सीखेगा, वो जो इंडोर में आएगा तो उसकी इफेक्टिवनेस बढ़ जाएगी।